अगर दोस्तों आपके पास भी इस तरह का amplifier है और आप अपने mobile के Bluetooth से इसको कनेक्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप किसी भी Bluetooth वाले amplifier को अपने mobile से कनेक्ट कैसे कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, अगर आपका amplifier Bluetooth सपोर्टर है तो तभी आप अपने mobile से उसको कनेक्ट कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों अगर आपके amplifier के अंदर Bluetooth है तभी आप अपने फ़ोन से उसको जोड़ सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर भी पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे क्या होगा जो भी हमारी नई वीडियो होगी वो सबसे पहले आपके पास पहुंचेगी। और कमेंट पर लिखकर आप ज़रूर बताना अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है कनेक्ट करने में। तो अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको दिखा दूँ, अगर आपके amplifier के अंदर Bluetooth होगी तो इस तरह का लोगो बना होगा Bluetooth का। तो आपको दोस्तों करना क्या है, मोड पर क्लिक कर देना है और दोबारा से आप मोड पर क्लिक कीजिए तो एक ऑप्शन आ जाएगा बी ई का, यानी कि Bluetooth यहाँ amplifier की जो है ओपन हो जाएगी। अब आपने mobile की जो है Bluetooth ओपन कर लीजिए दोस्तों, Bluetooth ओपन कर लीजिए, मैं यहाँ पर कर लेता हूँ। और आपका जो है amplifier का ऑप्शन आ जाएगा बी टी वी नाइन, ये देखिए इस amplifier का ये नंबर है। तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पर कनेक्टिंग हो रही है। तो ये देखिए दोस्तों ये amplifier से कनेक्ट हो चुका है। अब मैं आपको कोई सॉन्ग प्ले करके दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं यूट्यूब ओपन करता हूँ, यूट्यूब पर मैं कोई सॉन्ग प्ले करके दिखाता हूँ। तो ये दोस्तों एन सी एस का एक नो कॉपीराइट साउंड है, तो मैं इसको प्ले करके दिखा देता हूँ। तो बड़ी आसान तरीके से दोस्तों आप Bluetooth के ज़रिए amplifier को अपने mobile से जोड़ सकते हैं और फिर आप म्यूज़िक या वीडियो कुछ भी सुन सकते हैं। वीडियो कैसी लगी दोस्तों कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।